नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। लोजपा ऑफिस की लड़ाई अब कोर्ट तक पहुंच गई है, जहां pashupati paras ने सीधे तौर पे High Court का रास्ता अपना दिया, जहां पर राष्ट्रीय लोजपा के ऑफिस को खाली करने की बात सामने आई और उनका आवंटन रद्द कर दिया गया। अब इस दौरान इस याचिका पर सुनवाई हुई है। पटना स्थित पशुपतिनाथ पारस के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय लोजपा के कार्यालय परिसर के आवंटन रद्द करने व खाली कराने के आदेश के विरुद्ध पटना High Court में दायर याचिका पर सुनवाई की गई। जस्टिस मोहित कुमार शाह ने इस याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार से जवाब मांगा। याचिका पार्टी की उपाध्यक्ष अंबिका प्रसाद ने दायर की थी। अधिवक्ता आशीष गिरी ने बहस के दौरान कोर्ट को बताया कि राष्ट्रीय लोजपा का कार्यालय परिसर हाउस नंबर एक व्हीलर रोड शहीद पीर अली खान मार्ग पटना में आवंटित किया गया था। ये पार्टी बाद में दो भागों में बंट गई। उन्होंने बताया कि इस राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी को राज्य स्तरीय का एक दल के रूप में ही मान्यता दी गई थी। भारतीय चुनाव आयोग ने 2 अक्टूबर 2021 को मान्यता दी थी। अधिवक्ता आशीष गिरी ने कोर्ट को बताया कि उस समय से लगातार इस परिसर में पार्टी कार्यालय कार्य कर रहा है। पार्टी ने इस कार्यालय के नवीनीकरण के लिए 27 जुलाई 2023 को आवेदन दिया था। इसके बावजूद भी मनमाने तरीके से पार्टी कार्यालय का आवंटन भवन निर्माण विभाग द्वारा रद्द कर दिया। साथ ही कार्यालय परिसर खाली करने के लिए प्रक्रिया भी शुरू कर दी। याचिका में ये कहा गया कि आदेश भवन निर्माण विभाग के उप सचिव के आदेश से जारी हुआ है। ये कहा गया कि उन्होंने अपने अधिकार क्षेत्र का उल्लंघन कर इस आदेश की पारित किया है। इस मामले में अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी। तो सीधे तौर पे देखिए, अब इस मामले में जो सुनवाई है चार सप्ताह बाद होगी, लेकिन कहीं ना कहीं pashupati paras और chirag paswan की लड़ाई जो है अब दूसरा रुख लेते हुए नजर आ रही है। जहां इस बार शुरुआती समय से ही chirag paswan के सितारे बुलंदी पे हैं, जहां उनके पांच सांसद सीधे तौर पे जीत चुके हैं, तो दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्री बन चुके हैं chirag paswan. और जो सारी चीज़ें उनसे एक वक्त में छीनी गई थी, आज वो सारी चीज़ें उनके पास है। भवन निर्माण विभाग के द्वारा ये ऑफिस जो है लोजपा रामविलास को आवंटित कर दिया गया है और इसको लेकर ही अब ये लड़ाई कोर्ट तक पहुंच गई है, जहां pashupati paras जो है हारने का नाम नहीं ले रहे और बिहार के दूसरे चाचा भतीजे यानी कि chirag paswan और pashupati paras की ये लड़ाई जो है अब कोर्ट का तक पहुंच गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी chirag paswan ने मुलाकात की थी, जिसके बाद ये कयासें लगाई जा रही थी और ये राजनीतिक गलियारों में सुगबुगाहट हो रही थी कि ये सारे कारनामे के पीछे chirag paswan और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का हाथ है, क्योंकि इस मुलाकात के बाद ही chirag paswan की पार्टी यानी कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास को ये ऑफिस मिला था, जहां पर chirag paswan अपना ऑफिस पहले से ही बनाना चाहते थे, कार्यालय पहले से ही बनाना चाहते थे, लेकिन पार्टी में जब टूट हुई तो दोनों अलग-अलग हो गए। एक का जो ऑफिस है वो एयरपोर्ट के पास है, यानी कि राष्ट्रीय लोजपा का, और दूसरे का जो ऑफिस है, कार्यालय है, वो एस के पुरी के पास है, यानी कि chirag paswan का। लेकिन ये लड़ाई अब कोर्ट तक पहुंच गई है। अब देखना होगा आगे क्या कुछ होता है। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।